दिखें अक्षाब्ध है formation, f-o-r-m-a-t-i-o-n, formation तो इस विडियो में formation का हिंदी इंग्लिश में क्या अर्थरमतलब होता हैं, जानेंगे example से sentences में इस शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे, तो चलिए video को start करते हैं समझें इस शब्द को क्या अर्थरमतलब होता है formation का, देखें formation को बोलते हैं हम गठन, निर्मान, उत्पत्ती, सनरचना, बनना, बनाने की किर्या, रूपायन, संगठन, रचित, वस्तू, शकल या तश्कील मतलब formation, इंग्लिश में formation को बोलते हैं layout, format, arrangement, setup, configuration, confirmation, design, composition, plan, structure and it is similar और भी इंग्लिश में इसके words आ सकते हैं, synonyms हो सकते हैं, अभी शब्द को sentences में use करके अच्छी तरह से समझते हैं, जिससे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द को प्रियोग करेंगे, कि this book explains the formation of the universe, बलब यह पुस्तक बरहांड के निर्मान की वयाख्या करत ही है, universe का मतलब बरहांड, formation का मतलब निर्मान, दूसरा example है कि this is the formation of a new government, बलब यह नई सरकार का गठन है, formation है, ठीक है तुमित आपने formation शब्द को English and Hindi में एक्जामपल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है, थैक्स पूर वाचिंगे अच्छी तरह से समझ लिया है, थ झाल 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 झाल झाल